दोस्तों आज की जो वीडियो है जो मैं आपको बताने वाला हूँ इंटर्णशिप पे है मतलब इंटर्णशिप क्यों important होती है पांचे जो question पूछे गे थे मेरे से comment में उन्हीं पे वीडियो रहेगी कि internship जो होती है उसकी importance क्या है क्यों करनी चाहिए कहां से और कब हमें करनी चाहिए कहां सर्च करें internship को कितने टाइप की internship होती है और benefits के internship के वो सब चीजें आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ सबसे पहले में आपको बता दूँ importance यह है internship की जो हमारी academic है हमारा education system है degree की बात करें यह diploma की बात करें वो मेरे खार में सही नहीं है बिल्कुल खराब है वहाँ पर practical knowledge का कोई scope नहीं है जो execute हमें करने उसका कोई scope नहीं है तो इसी लिए जो AICT है उसको थोड़ा knowledge है की नहीं बच्चे को ज़रूरी होना चाहिए की internship होनी चाहिए तो उसने कह है 3-4 बार अबे आपको degree में या diploma में internship करनी है और companies क्या करती है मतलब आपकी age 20 साल नहीं होती है और 5-6 साल का experience मांग लेती है तो कहां से बच्चा लाएगा तो वो होता क्या है वो knowledge वो चीज वो कहां से लाता है वो लाता है internship करके तो वो इसलिए और कहां से करनी चाहिए तो काफी चीजे होती है आप किसी construction site पर करिए जहां आप कोई तरीके से करिए और कब करनी चाहिए मैं आपको बता दू डिगरी में आपको तीन से चार बार करनी चाहिए जैसे आपकी डिगरी complete हो जाती है आप तब कर सकते हो जहां जब आप job कर रहे हो कब भी भी internship को करो कोई उसमें दिक्कत नहीं रहती है और search कैसे करनी है internship search के लिए देखो काफी चीजे है जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ internship के बारे में mostly internship में आपके लिए लाते रहता हूँ और बाद में मैं आपको बताऊंगा कि कहां से आपको करनी चाहिए क्योंकि आपका बाकी तो आप पे होता है कि आपको करनी है नहीं करनी है बाकी अगर हम जो बात करें जैसे बाकी रहती है जो जिसमें आपको salary भी मिल रही है यहां कई आप किसी site पर कर रहे हो उदर क्या होगा आपको उदर वही चीज सीखनी है जो वो सीखाएंगे जो intern आपका जो होगा sir जो topic वहाँ चल रहा होगा जो चीज के चल रहे होगी वही सीख पाओगे लेकिन जो paid internship रहती है क्योंकि degree में काफी ज़ाद invest कर रहे हो आप और यहां पर थोड़ी pay आपको करना है क्योंकि जो paid रहेगी उसमें जो industry में चाहिए जो institute आपको करवा रहा है वो पूरे तरीके से आपको बढ़ायेगा पूरा जो interview में आपसे पूछह रहेगा वही चीज वो internship में करवाने वाला मैं आपको بتाऊंगा क्या चीजे आपको internship में करनी है या आदी चाहिए वो मैं आपको बताने वाला हूँ benefit क्या है benefit यही है कि आपको site का पता पता चलता है वो आपको internship में करवाना चाहिए फिर जो schedule बनाए जाते है MSP और preamber के help से वो आपको आने चाहिए फिर जो estimation की जाती है steel की जहां drawing की help से वो आपको interior design और site management का knowledge internship में आपको होना चाहिए building information modeling का जो अभी बहुत ज़रूरी है green building के बारे में digital construction technologies जो नए नए technologies आ रही है वो internship में आपको include होनी चाहिए BBS कैसे बनते हैं वो आपको होना चाहिए science engineer का knowledge वो आपको होना चाहिए तो ये सब के दिमाग में आ रहा होगा कि internship paid करे कहां से तो CMTI एक ऐसा institute है मैं क्यों CMTI के नाम ले रहा हूँ क्योंकि जो इनके expert है वो खुद 25-30 साल का experience सबका है और जो इनके CEO है S.G. Ashok Kumar जी उनको 25 साल खुद का experience है खुद उन्होंने internship जो program है वो खुद design किया है खुद LNT, SAC, GMC काफी companies में काम कर चुके हैं CMTI एक official technical trainer है NITTR का बहुत बड़ी बात यह होती है तो इसकी मैं detail देता हूँ आपको कि वहाँ पे offline या online training कैसे और एक offer भी आप लेके आयों free course भी मिलेगा बता दो free course भी देने वाला हूँ और कुछ 10 बच्चों को coupon भी देने वाला हूँ तो पूरी detail देख लीजी आपको पता चल गया internship क्यों important है लेकिन अभी कादनी कहां से है वह आपको बता देता हूँ पहले मैं पहले congratulate कर लेता हूँ काफी बच्चों को opportunity job मिली है offline student थी यह सब तो इनको एक company में recruitment यूई है और client ने खुद thanks कहा है CMTA को कि इतनी अच्छे बच्चे इतनी अच्छी skill के साथ उन्होंने दिये तो यह बहुत बड़ी बात होती है कि client खुद thankful है कि बच्चे ऐसे मिले तो अगर हम बात करें तो जो ब्लॉग के बारे में इंटर्शिप पे जो ब्लॉग में आपको बताया इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हो खुद इन्होंने S.G. Ashokumar जी ने लिखा है उनको काफी knowledge है इस चीज का तो उन्होंने पूरा ब्लॉग इस पे लिखा है वो description लिंक रहेगा वो भी ज़रूर पढ़ो एक बार काफी अच्छा knowledge उसमें है और जैसे मैं बात कर रहा था हमारी जो प्राइम मुनिस्टर है मोदी जी उन्होंने भी बहुत चीजें कहा है importance skill के बारे में कि आपकी कितनी importance होती है skill की कोई भी काम है skill के बिन इनकंप्लीट है वो आपका internship की help से complete हो सकता है तो CMTA मोका दे रहा है वो आपको internship program मिलेगा मतलब ऐसे उसका price कितना है 3000 लेकिन 10 बच्चों को सिफ 750 मिलेगा जो जल्दी जल्दी apply करेंगा और internship जैसे complete होती है certificate आपको मिलेगा और अगर मैं बात करूँ आप अगर आज ये enroll करते हो इसके लिए तो आपको billing engineer का course बिल्कुल free मिलने वाला है 750 में तो CMTI skill ये coupon code है ये आप डाउनलोड कर लीजिए और अगर मैं बात करूँ इनकी app को ज़रू डाउनलोड कर लो मैं description लिंक डालता हूँ उसका वो app डाउनलोड करोगे तो आपको daily job news construction news, job update इस सब चीज़े आपको मिलने वाले हैं और दोस्तों के शायर करोथे coupon code मिलते हैं जिनकी help से आप course buy कर सकते हो और जो बच्चे बोल रहा है कि सर आउनलाइन नहीं करना है offline भी चाहिए तो field training भी इनकी possible है आप एक मन्त की field training भी कर सकते हो उसके लिए apply कर लीजिए एक मन्त की भी रहते हैं और AICT ने जैसे कहा है वैसे वो design की गई है उस हिसाब से आपको पढ़ाया जाएगा तो उसके लिए phone number भी वर्ट से आप कर सकते हो तो description में लिंक डाल देता हूँ हर चीज का आपको description में लिंक मिल जाएगा जल्दी जाके apply कर लीजिए कोई doubt कहरी रहती है तो यह सामने phone number है इसके भी आप call कर सकते हो Thank you guys